Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So RSM Shorts में आपका स्वागत है। So RSM Shorts में आज हम डिस्कस करेंगे Profit के परसेंटेज के बारे में। तो एक चैप्टर है cost sheet और ये शॉर्टकट जो आज हम डिस्कस करेंगे वो आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं और शॉर्ट ट्रिक से डायरेक्टली आपके पास आंसर आएगा। अभी बेसिकली ये है क्या, देखो आपको क्वेश्चन में कभी-कभी एडजस्टमेंट्स आते हैं कि, अ, हम cost sheet के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो cost sheet में there is an adjustment and that adjustment is profit is 20% on sales. हम 20% के जगह पे कोई भी डिफरेंट परसेंटेज ले सकते हैं, लेकिन आपको समझने के लिए मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। 20% Profit है Sales पे, और यूजुअली होता क्या है कि हमारे क्वेश्चन में जो Sales है वो नहीं दिया रहता है। तो if the sales is missing in the question तो हम Profit किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं 20% ऑन Sales. तो इसके दो मेथड्स है। एक तो हमारा जो मैथमेटिकल इक्वेशन वाला मेथड जो हम यूज करते हैं, सेलिंग प्राइस माइनस Profit, फिर आंसर आता है कॉस्ट। फिर हम उसमें क्या करते हैं, सेलिंग प्राइस नहीं है तो हम उसको 100 अज्यूम करते हैं एंड वी कैलकुलेट दैट। मैं सारी चीजें करके बताऊंगा और एक शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा। एक सेकंड में आपके पास आंसर आ जाएगा, सिर्फ आप डिवाइड करोगे तो प्रॉपरली। और किस तरीके से इस शॉर्टकट को करना है, कैसे इसको यूज करना है, ध्यान से समझना और लास्ट तक बने रह-, रहना। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें, ताकि ये शॉर्टकट्स ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के शॉ-, शॉर्टकट्स मैं आप तक लेके आऊं और आपको इसका एग्जामिनेशन में बेनिफिट मिले। तो cost sheet में जो एडजस्टमेंट्स आते हैं यूजुअली, उसमें ये एडजस्टमेंट्स आपने बहुत सारे क्वेश्चंस में देखा होगा कि profit is 20% on cost. तो profit is 20% on, uh, cost बोला तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन profit is 20% on sales कहा तो प्रॉब्लम है। तो इसको किस तरीके से सॉल्व करना है, स्क्रीन शेयर कर रहा हूं ताकि आपको पता चले एग्जैक्टली तो एग्जैक्ट वैल्यूज कैसे हमें कैलकुलेट करना है। सो, अभी हम एक एग्जाम्पल लेंगे ताकि आपको एग्जैक्टली पता चले कि किस तरीके से इसको, अ, अप्लाई करना है। से फॉर एग्जाम्पल आपके पास आपका कॉस्ट अवेलेबल है, तो थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूं ताकि आपको एग्जैक्टली पता चले। आपके पास कॉस्ट अवेलेबल है और कॉस्ट है हमारा 10,000, ठीक है, कॉस्ट इज 10,000 एंड हमें एडजस्टमेंट यूजुअली क्या आता है, हमें एडजस्टमेंट ऐसे आता है कि profit is 20% on sales. तो हमारे पास एडजस्टमेंट है profit is 20% on sales. तो यूजुअली हमारी गलती क्या होती है, हम 10,000 पे 20% कैलकुलेट करते हैं, वो गलत हो गया बिकॉज हमको 20% Sales पे ढूंढना है। तो आप अगर इसको मैथ से कैलकुलेट करोगे तो कैसे होगा, selling price we are considering as 100, selling price में से हम Profit माइनस करेंगे तो 100 का 20% आएगा 20, तो आपका कॉस्ट जो बनेगा cost will be 80। This is the method most of you are using. तो आज मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा कैसे हमको सॉल्व करना है। फिर आप क्या करोगे, 80 की वैल्यू है हमारे पास 10,000, तो हम 100 की वैल्यू ढूंढेंगे और फिर डिफरेंस लेके Profit कैलकुलेट कर लेंगे। यही मेथड बेसिकली मैक्सिमम लोग यूज करते हैं। तो अगर आपके क्वेश्चन में 20% का परसेंटेज दिया है, तो how to calculate this 20%, देखो कैसे करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, शॉर्टकट मेथड के लिए 100 को डिवाइड करना है 20 से। क्या करना है आपको, 100 को डिवाइड करना है 20 से। काफी सिंपल कंसेप्ट है, आई होप कि आपको ये समझ में आ रहा है। सिर्फ आपको क्या करना है, परसेंटेज जो है वो ध्यान में रखना है। तो अगर हम, अगर हम 100 को 20 से डिवाइड करेंगे तो हमें कितना आंसर मिलेगा, we will be getting 5 as the answer. तो जो भी आपको आंसर मिले, ऐसे नहीं कि हमेशा परसेंटेज 20 ही रहने वाला है, आपको कंसेप्ट याद रखना है। 100 को 20 से डिवाइड करेंगे आंसर 5 मिलेगा, उसमें से आपको क्या करना है, माइनस वन कर देना है। तो अगर हम माइनस वन करेंगे तो कितना आंसर मिलेगा, हमें 4 आंसर मिलेगा। तो हमें फिर क्या कैसे सॉल्व करना है प्रॉफिट, देखो हमको कॉस्ट थी हमारे पास, we have cost of 10,000, 10,000 को आपको 4 से डिवाइड करना है तो you will be getting the answer as 2500। तो हमारी गलती क्या हो सकती है, हम 10,000 पे 20% का प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे and if we calculate 20% on 10,000 आपको आंसर आएगा 2,000, बट सही आंसर इसका 2500 है। द रीजन इज 20% प्रॉफिट सेल्स पे बोला है, कॉस्ट पे बोला नहीं है। तो हम क्या करने वाले हैं, 100 को 20 से डिवाइड करेंगे, आपको आंसर मिलेगा 5, उसमें से 1 माइनस करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा 4। फिर हम क्या करेंगे, 10,000 को 4 से डिवाइड कर लेंगे, आपके पास डायरेक्ट आंसर आएगा। तो इस केस में आप क्या कर सकते हैं, इस केस में आपके पास 10,000 आंसर है, इस केस में आपको यहाँ पे 12,500 आंसर आएगा। फिर 12,500 और 10,000 का आप जब डिफरेंस कैलकुलेट करेंगे तब भी आपको 2500 आएगा। लेकिन ये लॉन्ग कट मेथड है, शॉर्टकट मेथड से हम डायरेक्टली सॉल्व कर पाएंगे। And this kind of shortcut you can use in any of the chapter. मैंने आपको cost sheet का एग्जांपल दिया, cost sheet में यूजुअली ये टाइप के एडजस्टमेंट्स हमको देखने मिलते हैं एंड वो एडजस्टमेंट्स में people commit some silly mistake. तो अगर आप सिली मिस्टेक्स करते हो वहां पे तो आपका आंसर जो है प्रॉफिट का गलत हो जाएगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है, व्हेनेवर प्रॉफिट इज 20% या 30% ऑन सेल्स और आपके पास अगर सेल्स नहीं दिया है तो ही इस शॉर्टकट को यूज करना है। अगर 20% या 25% ऑन कॉस्ट दिया है तो already we are having cost in the question, तो आपके पास कॉस्ट ऑलरेडी दिया हुआ है, तो कॉस्ट अगर दिया है तो आप डायरेक्टली क्या करोगे, आप डायरेक्टली 10,000 पे सॉल्व करके आंसर ढूंढ लेंगे। आई होप कि आपको ये शॉर्टकट पता चला होगा और ये शॉर्टकट आप हर जगह पे यूज कर सकते हैं, बिकॉज, अ, अभी आपके मन में क्वेश्चन आ सकता है 1 माइनस क्यों किया, बिकॉज कॉस्ट और सेल्स में हमेशा 1 का डिफरेंस होता है। जो भी कॉस्ट होगा वो अगर हम सेल्स के साथ कंपेयर करें, करेंगे तो 1 ज्यादा होगा। दैट इज द पार्ट। ये शॉर्टकट आप यूज करें अपने एग्जाम में, आप इसको यूज कर सकते हैं। और ये शॉर्टकट का कंसेप्ट आपको कैसे लगा है कमेंट में सेक्शन, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है तो ऐसे और मैं शॉर्टकट्स आपके सामने लेके आऊंगा जो आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो, शॉर्टकट भरे वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। Thank you very much, bye bye, take care.